खबर टोडा भीम से आ रही है। मोहनपुरा में panther का रोजाना हो रहा मूवमेंट। रात को मोबाइल के कैमरों में panther कैद हुआ है। तो टोडा भीम से ये बड़ी जानकारी, वन विभाग की टीम रात को प्रयास कर रही थी पकड़ने के लिए panther को। रात को मोबाइल के कैमरे में कैद हुआ panther. वन विभाग की टीम रात को panther को पकड़ने के लिए प्रयास कर रही थी और मोबाइल फोन के कैमरे में panther कैद हुआ है। तो मोहनापुरा में panther का रोजाना मोमेंट जो है वो देखा जा रहा है। टोडा भीम से ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं। वन विभाग की टीम पकड़ने का प्रयास कर रही थी panther को, हालांकि सफलता हासिल नहीं हुई। तो ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं टोडा भीम से, जहां पर panther को पकड़ने की कोशिश की जा रही थी। इस वक्त संवाददाता सुमित हमारे साथ ज्यादा जानकारी के लिए फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। सुमित, क्या कुछ अपडेट है? panther को पकड़ने की कोशिश की जा रही थी, कामयाबी मिली या नहीं?
दीप्ति, लगातार मैं आपको बता दूं कि मैं टोडा भीम के समीपवर्ती गांव मोहनपुरा सहित आसपास के ग्रामीण इलाकों में 5-6 दिनों से लगातार जो panther का मूवमेंट है वो देखा जा रहा है। panther की अगर हम बात करते हैं तो panther ने 2 से 3 बकरियों को भी अपना शिकार बना लिया था और ग्रामीणों द्वारा लगातार वन विभाग को इस बारे में अवगत भी करा दिया था। वन विभाग के जो बालघाट नाका प्रभारी है उनसे हमारी बात हुई तो उनका कहना था कि रात के समय सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है और panther को पकड़ने का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन अभी तक जो ग्रामीण है उनका कहना है कि वन विभाग मजबूती से यानी कि जमीनी स्तर पर सही ढंग से कार्य नहीं कर रहा है, चलते panther अभी भी वन विभाग की पकड़ से दूर है। अगर बड़े स्तर पर इसको पकड़ने का सर्च अभियान चलाया जाए तो निश्चित रूप से panther पकड़ में आ सकता है। रात को पूरी टीम हो, काफी ज्यादा संख्या में वन विभाग के कार्मिक होने चाहिए और पूरा जाल बिछाकर या इस तरीके से panther को पकड़ने का प्रयास किया जाना चाहिए, क्योंकि देखिए panther लगातार मूवमेंट कर रहा है। हम बता दें कि एक वीडियो भी हमारे पास आई है और उस वीडियो में panther का वीडियो ग्रामीणों द्वारा बनाया गया है अब, और ग्रामीणों ने वो वीडियो हमें भी उपलब्ध कराई है और वीडियो में रात को panther बैठा हुआ खेत के समीप दिखाई दे रहा है। तो कहीं ना कहीं ग्रामीणों में उस वीडियो जब उसको नजदीक से देखा है तो दहशत और भी ज्यादा बढ़ गई है और दहशत बढ़ना लाजमी है, क्योंकि जानवरों का तो शिकार कर ही रहा है, हो सकता है कि कहीं लोगों पर भी ये शिकार नहीं कर दें, क्योंकि हमने अभी हाल ही में राजस्थान के इधर देखा था कि एक panther का बहुत ज्यादा वो रहा था, कम से कम बहुत लोगों को उसने अपना शिकार बनाया था। तो लोगों को उस घटना का भी जिक्र याद आ रहा है और डर सता रहा है जानवरों के साथ साथ खुद के शरीर को भी कोई नुकसान या मनुष्यों को भी कोई नुकसान ना पहुंचा दे। इसको लेकर मोहनपुरा सहित आसपास के ग्रामीण हैं वो भयभीत हैं और उनका यही कहना है, वो वन विभाग से यही अपील कर रहे हैं कि जल्द से जल्द इस panther को पकड़ा जाए, जिससे कि हम रात को चैन की नींद सो सके। क्योंकि देखिए panther का मूवमेंट है, लोगों को रात भर जागना पड़ रहा है और जागकर वो रखवाली कर रहे हैं, यानी कि अपने जानवरों के साथ साथ खुद की भी रखवाली कर रहे हैं। हालात यह है कि रात को छोटे बच्चे या कोई भी बाहर नहीं निकलता है, घरों के अंदर कैद हो रखे हैं और घरों से ही वो रखवाली कर रहे हैं, क्योंकि panther कहीं कोई दिक्कत पैदा ना कर दे। और इसको लेकर लोग काफी सजग भी नजर आ रहे हैं, परेशान हैं। तो लोग।
चलिए, तमाम जानकारी के लिए सुमित धन्यवाद आपका। और आगे बढ़।